और जिसको आवश्यकता है उस आवश्यकता को देखकर उसको परमात्मा के स्वरूप में स्वीकार कर उसकी सेवा करने में धन्यता का अनुभव करना, यह भारत का हिंदू दर्शन है, भारत का दर्शन है। एक पादरी जो थे वे रमण महर्षि के पास गए और कहते हैं कि ऋषिवर, मैंने सुना है आप ईश्वर से बात करते हैं, आपने ईश्वर को देखा है? बोले हाँ देखा है। आप बात भी करते हैं? हाँ बात करते हैं। हमको मिलवा सकते हैं? हाँ आपको मिलवा सकते हैं। कब? कल आइए आप सुबह, कल प्रातःकाल आइए। और रमण महर्षि के दरवाजे पर अगले दिन वो पादरी पहुंच गए। रमण महर्षि कहते हैं चलिए मेरे साथ आइए। दूर पैदल चलते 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 एक झोंपड़ी के सामने रमण महर्षि रुक गए, अंदर गए। एक कुष्ठ रोगी है, उसकी सेवा किए, उसके घावों को साफ किए, वहां औषधि बैंडेज किए। उसी के घर में चूल्हा है, जला करके खिचड़ी बनाए, खिचड़ी बना कर उस रोगी को खिलाए। इसमें घंटा डेढ़ घंटे का समय उनका लग गया। उसको प्रणाम किया और कहा प्रभु कल हम फिर आएंगे। वो अब कुटिया के बाहर निकले। बाहर तो ये पादरी प्रतीक्षा कर रहा है, चलो वापस चलते। अरे आप तो भगवान से मिलाने लेके लेने के लिए जाने वाले थे। रमण महर्षि कहा था मैं तो भगवान के पास से ही आ रहा हूं, तुम कहां थे? मैं तो प्रभु की सेवा करके आ रहा हूं, तुमने देखा नहीं। अर्थात उस कुष्ठ रोगी के अंदर भी प्रभु जानकर सेवा करना रमण महर्षि नहीं कर रहे। देश का प्रत्येक व्यक्ति इस बात को, इस भाव को मानता है और वही हिंदू है। ध्यान में रखिए, भारत का सेवा का दर्शन है ये। दुनिया इस बात को मानती नहीं है, जानती भी नहीं है, क्योंकि वो सबके अंदर परमात्मा दुनिया का कोई भी विचार मानता ही नहीं है। हम मानते हैं। वो कहते हैं परमात्मा सातवें आसमान पर। अगर मैं कहूं मेरे अंदर गॉड है तो ये ब्लास्फेमी हो जाएगा, इसका मृत्युदंड है। फिर मैं कहूं मेरे अंदर अल्लाह है तो ब्लास्फेमी हो जाएगा, मृत्युदंड है। फिर ये नहीं कह सकते। वो सातवें आसमान। हिंदू हिम्मत से कहता है जैसा मैं तत्त्वमसि वही तुम हो, जो मैं हूं परमात्मा का रूप वही तुम हो, तत्त्वमसि। और तुम भी वही, मैं भी वही, तो कष्ट तुम्हारा मेरा नहीं होगा। ऐसा कैसे हो सकता है? होगा। और ये भारत की महान परंपरा में सेवा अर्थात ईश्वर की सेवा यही माना गया। उस सेवा के शाश्वत सनातन आध्यात्मिक स्वरूप का दर्शन आज हम लोगों ने किया, हम धन्य हुए। आप सबसे मेरी प्रार्थना है इसी भाव को अपने परिवार में जगाएं। परमात्मा ने जो हमको दिया है धन संपदा, जो मेरे लिए जितनी आवश्यक है उतनी आवश्यक है, जो भी ज्यादा लगती है वो दे दीजिए दूसरे को।